एका दशी के दिल जब आप जल शंकर को चड़ाने तो रोजी जाए जब एका दशी का दिन रहे और शंकर जी के मंदिर में आप जल समर्पित करें तो तीन वाद मुक्स स्वधा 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 या स्वधा इस तो पाट जिसमें 12 लोग दो चार हैं पैसा तो आ रह दॉक्टर में पुलिस में एक्सिडेंट आदिक में कहीं गलत जगा पर वैसन में अगर पैसा जा रहा है जुए में मान सहर मदिरा पान यह कहीं आया पैसा पैसा आने में कमी नहीं आ रहा है पर टिक नहीं दा रुक नहीं दा कोई मांगने आ गया दे दिया फिर महां से अपन पास नहीं आ रहा है तो मारा शिव महापुराण की कथा करती है कि एकादशी के दिन गंगा के जल में मात्र साथ बेल पत्री डालकर जो नंदिश्वर भगवान अर्था जो शंकर जी के शिवलिंग के सामने नंदी होता है उस नंदी के चरण पर गंगा का जल चड़ाकर बेल पत्री शिव पर समर्पित कर देता है उसके घर में रुपिया रुकना चालू हो जाता है फिर वो गलत जग करेगा ही नहीं तुने सब्सक्राइब मांग तुझे क्या चाहिए एक आदशी ने बगवान विष्णु से कहा नात प्रभू वर देदो मृत्यू लोक में जो मनुष्य मेरा ब्रत करेगा चाहे जलचर थलचर वायूचर या संसारिक मनुष्य मेरा अगर एक आदशी का ब् प्रभू उसके यहां धन धान बेभव सुक्ष संपदा बढ़ेगी और उस जीवात्मा को नरक नहीं भोगना पड़ेगा सीधे बेकुंत का उसको वास मिलेगा जब जीवात्मा को लेकर चला जाएगा यम के दूत जब बंदी बनाकर ले जा रहे होंगे उस जीवात्मा को जिसके प्राण छुटे होंगे यम के दूत जब बंदी बनाकर ले जा रहे होंगे तब मुझे वर्दो कि मैं इसका हाथ कर सारे नर्कोस निकालती हुई आपके धाम में लेका रहां बगवान ने बर दे दिया तथास्तू हे एकादशी सुनो म्रत्यू लोग का मनुष्य अन्न का त्याक करकर क्योंकि अन्न में एकादशी के दिन पाप पुरुष रहता है अन्न का त्याक करकर एकादशी के दिन जो मनुष्य तुमारा व्रत धारन करेगा उस व्रत को करेगा और उस व्रत को धारन करेगा उसकी मनों कामना पून होकर वो मेरे ही धाम को जाएगा यह तो हुआ एकादशी के जन्म की कथा जन्म के जल में मात्र शाथ बेल पत्री टाल कर जो नंदिश्वर बदवान अर्था जो शंकर जी के शिवलिंग के सामने नंदी होता है उस नंदी के चरण पर गंगा का जल जड़ाकर बेल पत्री श्यू पर समर्फित कर देता है उसके घर में रुपिया रुकना चालू हो ज तुम्हें लग रहा है कि मेरा बेटा गलत मारग पर जा रहा है मित्र दोस्ती गलत हो रही है वह सही जगा पड़ा जाए करना एक अधिशित कई लोग इसको धन के लिए करते हैं संपदा के लिए मतरक सो रही ही हर्तात जिसका भेपार नहीं चलता जिसके घर में पैसा नहीं आता या नो की लग रहे यह सर्वीस यह आखे लिए जुर्वते लिए करतें रूंड़ जाते है पो उसको किसी भी नारहन के मंदिर में राम कृष्ण शंकर नहीं रामकृष्ण भगवान विश्णु दत्त आधिक जितने नारेण के मंदिर हैं उस मंदिर में किसी भी पात्र में एक चोटे से पात्र में उसको भरतर रखी आते हैं महारत उससे भी जॉब सर्विस नोकरी में सभलता प्राप्त हो जाती है पंत वह वह एक अधर पोई होता है कुछ देर तक पात्र को रखा जाता है पिर वही पात्र का जल्द किसी विडरक्श के नीचे डाल दिया जाता है उससे भी नोकरी के लिए फाइदा पंतु अधर होकत नाम लेकर कर यद्य गाय को खिला दिया जाता है तो अगर कोई पूर्वज़ प्रेयक योनी में भी पड़ा होता है भटक रहा होता है जिसको पिंग नहीं मिला जो अचानक मर गया होता है अधोगती में चले गया होता है उस जीव की मुक्ति तस्मीं एकादशीश और दोदशीए तीन दिन सोमप पित्र का नाम लेकर रोटी में में पूरी में में किड़्ा रखर गाय को घ्री तुब यसकी पुन्ड़ा है ऐसा क्या ही एकादशी में जो सी पुंद्दा मानी जाए एन है यह जो भगवान नारायन तक एकादशी का ब्रत करते हैं सुबद्रा जी को भगवान जगनात ने जगदीश ने एकादशी का ब्रत कराया था बद्र नारायन भगवान को माता लच्मी ने एकादशी का ब्रत कराया था क्यों चंद्रायन एकादशी ब्रत की माता एकादशी है कौन तो कहा जिसको वरत करने पर भगवान नारेन भी जिसका वरत करते हो भगवान माता लचमी जिसका वरत करती हो वो एकादशी है कौन तो सास्त्र वंडन करता है महराज इसकंद पुराण का सुंदर चातुरमास खंड के अंतरगत वंडन आया है महराज एक बार भगवा पास एक चरण के पास कुछ समय बाद वहीं पर ब्रम्म देव का आगमन होगा और ब्रह्मा जी आगमन पाकर भगवान नारायन पादमावती से लगकर उठे और उठकर लच्मी की और जुके जुकने पर इन तीनों के सामा समा गम से भगवान नारायन के फिर्दय चित्ते से एक कञ्या ब्रगट हो गए उसकंञ्या का नाम एका के नाम था एक अभण उसके गुण इतने प्रवल थे भूदर गुण उसके बड़े प्रवल कि वह एक जिसको निहारती थी उसको संपदामान बनाते थी जिसको देख लेती थी उसके जीवन में वह आनंद के अनुभुतियां करा देती थी एका जिस मार्ग से जाती थी उस मार्ग के द्वार खुल देती एका का पुन्य इतना पुन्य प्रक्ष पदमाबती उद्लच्मी ने कहा महाराज यह बेटी आपके द्वारा निर्मित जिन दखते हुं मालूम नहीं किसको दें एका किसको दी जाए कि प्रदान किसको करी जाए पुन्य पाटिसको दी जाए बगवान नरेन ने उसी समय लक्ष मी और पदमा से पूछा तुम एका दश्य के देए जब आप जल शंकर को चड़ाने तो रोजी जाए जब एका रहे और शंकर जी के मंदिर में आप जल समर्पित करें तो तीन माल मुक्स स्वधा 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 या स्वधा इस प्रोत कपाट जिसमें 12 लोग दो चार है पैसा तो आ पर घर में टिक नहीं रहा जॉक्टर में पुलिस में एक्सिडेंट आदिक में कहीं गलत जगा पर वैसन में अगर पैसा जा रहा है जूए में मान सहार मदिरा पान या कहीं आया पैसा पैसा आने में कमी नहीं आ रहा है पर टिक नहीं रहा है रुक नहीं रहा है कोई मांग न के जल में मात्र है क्या साथ बेल्पत्री डाल कर जो नंदिश्वर भगवान अर्था जो संकर जी के शिवलिंग के सामने नंदी होता है उस नंदी के चरण पर गंगा का जल चड़ाकर बेल्पत्री शिव पर समर्पित कर देता है, उसके घर में रुपिया रुकना चालू हो जाता है, फिर वो गलत जगह पर नहीं जाता, गलत इस्थान पर वो धन जाएगा ही नहीं, तुने से भाड़ कि, मांग तुझे क्या चाहिए, एक आदशी ने बगवान विश्णू से कहा, नात, प्रभू, वर दे दो, मृत्यू लोक में, जो मनुष्य मेरा ब्रत करेगा, चाहे जलचर, थलचर, बायूचर, या संसारिक मनुष्य मेरा अगर एक आदशी का ब्रत करेगा, तुर वो उसके यहां धन, धान, बेभव, सुक, संपदा बढ़ेगी, और उस जीवात्मा को नरक नहीं भोगना पड़ सीधे बेकुंत का उसको वास मिलेगा, जब जीवात्मा को लेकर चला जाएगा, यम के दूत जब बंदी बना कर ले जा रहे होंगे, उस जीवात्मा को जिसके प्राण छुटे होंगे, यम के दूत जब बंदी बना कर ले जा रहे होंगे, तब मुझे वर्दो कि मैं इसका हाथ पकड़ कर बेतन्नी से पार उतार कर सारे नर्कोष निकालती होई आपके धाम में लेका राम बगवान ने बर दे दिया तथास्तू हे एकादशी सुनो मृत्यू लोग का मनुष्य अन्न का त्याक करकर क्योंकि अन्न में एकादशी के दिन पाप पुरुष रहता हैं अन गانगा के जल में मात्र साथ बेल पत्री टाल कर देता है ह। जो शंकरजी के शिवलिंग के सामने नंदि होता है उस नंदी के चरण पर गंगा का चल जड़ा कर बेल पत्री कर संकर्थ कर देता है उसके घर में रुपिया रुकना चालू हो जाता है पिर वो गलत जगह पर नहीं जाता है। ller living session झदा जैसे गंगा चल में तुलसी के 12 बत्त्ते डाले जाते और उसको किसी भी न्राइन के मंदिर में पर्याम कि आर्क भगवान और विश्णू डदध जितने न्राइन के मंदिर लाइन भर तर में उसको बहर कर specially आते में सफलता प्राप्त हो जाती पंत वो भी एकादशी कोई होता है कुछ देर तक पात्र को रखा जाता है फिर वही पात्र का जल किसी भी विरक्ष के नीचे डाल दिया जाता है उससे भी नोकरी के लिए फाइदा है गंगा का जल कोई सद्रण नहीं तस्मी एकादशी और द्वादशी इन तीन कित्षियों पर एक रोती में थोड़ा सा मीठा रख कर सोमप पिप्र का नाम लेकर यदि ये गाये को खिला दिया जाता है तो अगर कोई पूर्वज़ प्रेयक योनी में भी पड़ा हुआ होता है भटक रहा होता है जिसको पिंड प्रेक नहीं मिला जो अचानक मर गया होता है अधोगती में चले गया होता है उस जीव की मुक्ति तस्मी एकादशी और दोदशी तीन दिन सोमप पिप्ट्र का नाम लेकर रोटी में पूरी में मीठा रखकर अगर गाये को खिला किया जाता है ये तीन दिन तक तक तो वो इतने कभी तटकते नहीं है उनका मुखी प्राप्रा हो जाता है